अभी है मॉर्निंग का टाइम और देखिए उगते हुए सूरज के साथ अपनी ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। तो बीच बीच में मैं अपना जो है ना मॉर्निंग से लेकर के इवनिंग चाहे नाइट तक का मैं रूटीन ज़रूर शेयर करती हूँ। और यहाँ पर आज मेरे बेटे बस दो दिन का छुट्टी के लिए आया था, छुट्टी ख़त्म हो गई है, तो अभी इसकी फ़्लाइट है और ये जा रहा है। तो देखिए यहाँ बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं, बच्चे नहीं आना चाहते हैं ब्लॉग में, और मेरा ब्लॉग में रेसिपी रहता है, क्राफ्ट रहता है, ब्यूटी एंड फैशन रहता है, जो मैं समय समय पे आपके साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए ये अब निकलने वाला है। उसके बाद आज बहुत सुंदर आज डी I Y planter भी मैं बनाऊँगी, क्योंकि छोटकू है।
मुँह
अब कब आएगा?
इसी सैटरडे संडे।
इसी सैटरडे को आएगा। चलो बाबू मेरा, चलो बच्चा आता है चला जाता है तो बहुत अफसोस लगता है। और जब भी एक एक कमेंट्स आ गया था ना कि जब भी मम्मी बात करती है तो आपका बच्चा मोबाइल देखते रहता है क्या? <laughs>
Very good.
इसका शादी नहीं होने दीजिएगा का है?
नहीं, तो हमारा सेवा कौन करेगा, हाथ पाँव कौन दबाएगा, मेरा खर्चा पानी कौन देगा?
तो ये सब की ये सब इसकी बहू सब आएगी, वो सब दबाएगी,
नहीं, बहुत नहीं दबा।
बहू से नहीं दबाइएगा। चलिए अच्छा बाय बेटा, happy journey, happy journey, happy journey, happy journey, happy journey.
ले लेना। bye. ठीक है।
हाँ, और बच्चे जब जाते हैं ना तो बड़ा मन दुख लगता है और बिल्कुल काम में मन भी नहीं लगता। तो मैं सीधे टेरेस पे आ गई हूँ, मॉर्निंग का समय है और देखिए वो फ्लाइट जा रहा है तो पहुँच जाएगा एक घंटे में। और यहाँ पर मैं अनार का पेड़ मैं दिखाई थी कि इसके जब भी फल लगते हैं गिर जाते हैं, और देखिए फिर से बहुत सारे फल आ गए हैं। तो इसका जो दवा होता है ना तो इसका रूट कमज़ोर हो जाता है, तभी ऐसा होता है। तो मैं गई थी अपनी बहन के घर, तो वहाँ से मैं नर्सरी से दवा लेकर के आई हूँ। और अमरूद का भी पेड़ है तो उसमें भी दो साल हो गए हैं, काफ़ी बड़ा हो गया है, तो अभी उसमें भी फल नहीं आया है, तो उसके लिए भी मैं दवा लेकर के आई हूँ। लेकिन बहुत सारे गमला जो है ना पाँच से छः ये दूसरे का है जो यहाँ अब नहीं रहते हैं, तो उनके गमलों मतलब वो मुझे ही दे करके चले गए हैं। लेकिन अब क्या है ना कि इतना सारा मतलब गमला में पानी डालना, मेंटेन करना मेरे लिए मुश्किल का काम हो जाता है। अकेला आदमी कितना मतलब घर के भी काम हो जाते हैं और दोनों टाइम गर्मी का समय है, सब गमलों में पानी डालना बहुत मेहनत का काम हो जाता है। ये देखिए अमरूद का पेड़ कितना बड़ा हो गया है। तो मेरा मिट्ठू जो है ना उसकी भी मैं एक स्टोरी है, मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, कैसे आया कहाँ गया उसके बारे में मैं बताऊँगी। और यहाँ पर शिमला मिर्च का मैं बीज छींट दी थी, उससे देखिए बहुत सारे शिमला मिर्च भी आ गए हैं। और ये है गेंदा के भी फूल के मैं मतलब जो भी रहता है फूल छींट देती हूँ सूखने के बाद, उससे भी बहुत सारा पेड़ निकल आए हैं। और ये गुलाब थोड़ा सा मुझे लग रहा है ना कि इसमें जड़ कमज़ोर हो गया है तो थोड़ा छोटा फर रहा है। और ये अदरक भी काफ़ी बड़ा हो गया है। तो देखिए एक छोटा सा बालकनी भी मेंटेन करती हूँ, छत में भी पैंतीस गमले हैं, उसको भी मेंटेन कर पाना मेरे लिए मुश्किल होता है।
आज फूल बस एक एक फूल खिले हैं, जिसमें कनैल है और धतुरा भी एक खिले हैं, एक उड़हल है और एक पीला उड़हल है। तो मुझे ना आज सोमवार है तो फिर मुझे पूजा भी करना है। और यहाँ पर देखिए ये मतलब प्लांटर वगैरह है ना, तो बहुत सारा मुझे लग रहा है कि इसमें पेंटिंग वगैरह करूँ और ये एकदम सिंपल सा लग रहा है। तो इसमें ना बहुत अच्छा पानी ठंडा हो जाता है। ये मिट्टी के हैं लेकिन ये थोड़ा सा क्रैक हो गया है, तो इसको मैं क्या की हूँ, प्लांटर बना दी हूँ, लेकिन ये अच्छा नहीं लग रहा है। तो चलिए कुछ इसमें मतलब पेंट कर लेते हैं। तो मैं डी I Y बहुत करती हूँ, लेकिन अब क्या है ना कि कुकिंग वीडियो जब से मैं स्टार्ट की हूँ ना तो मेरे लिए समय कम मिल पाता है। लेकिन फिर भी मुझे बालकनी में, मतलब छोटा ही बालकनी है लेकिन मुझे अच्छा लगता है सजा करके रखने में। और जितना भी मेरी मतलब मन की जो भी तकलीफ़ होती है ना, मतलब प्लांटर जब हरा भरा रहता है ना, मैं दस मिनट भी रहती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर इसको मैं एकदम ब्लैक कलर से पेंट कर लूँगी और इसको सूखने दूँगी। ये एक्रेलिक कलर है तो इससे थोड़ा सा ग्लेज आता है और साथ में बहुत ही इजी तरीके से इसमें मैं मतलब फूल बना लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मनी प्लांट के पत्ते हैं और अगर उड़हल के पत्ते लेंगे ना तो और भी अच्छा इससे मतलब आपका जो भी प्रिंट है ना बहुत अच्छा से उभार आएगा। तो बहुत सारे डी I Y देखने के लिए ना आप मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट क्राफ्टी लीना ब्लॉग में विजिट कर सकते हैं। बहुत सारे क्राफ्ट वहां पर मिल जाएंगे, बहुत ही होमली और बहुत इजी तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पेंट लेकर के और मैं पत्तों में चारों तरफ से लगा लूँगी। अगर मल्टी कलर बनाना चाहते हैं तो मल्टी कलर का बनाइए, बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है, लेकिन बनने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। और ऊपर से थोड़ा सा ना वार्निश लगा दे तो देखिए मुझे ना मतलब एक घंटा टाइम निकल गया इसी में, क्योंकि बच्चा सुबह में गया है तो बहुत मतलब दो ही दिन के लिए आया था, लेकिन मतलब इतना ज़्यादा अगर मुझे काम करते हुए देखेगा ना तो चलो मम्मी हटो हम ये कर देते हैं वो कर देते हैं, लेकिन बच्चों की मतलब पढ़ाई है, लिखाई है, कैरियर है, तो उसके लिए भी मोह ममता करना भी मतलब जायज़ नहीं है। लेकिन मैं अपने आप को बिजी कर लेती हूँ कि कम से कम मतलब मुझे याद नहीं आए और वो भी अपना अच्छी तरह से पढ़ाई करे, मैं भी अपना जो भी काम कर रही हूँ उसमें बिजी रहूँ, तो मैं कुछ करने लग जाती हूँ। जब भी मुझे टेंशन होता है ना तो मैं चाहे कोई भी लाइफ में टेंशन हो तो मैं बस कोई भी मतलब क्राफ्ट हो चाहे कोई भी काम में बिजी हो जाती हूँ और मेरा जो ध्यान है ना उधर से हट जाता है, तो बस अपना जो मतलब काम में ध्यान लगा लेती हूँ। और यहाँ पर चलिए इसका मैं प्रिंट बना देती हूँ। सूखने के बाद ये बहुत खूबसूरत लगता है। उसके बाद ऊपर से मैं वार्निश लगा दूंगी जिसमें ये ग्लेज आ जाए, तो नेक्स्ट ब्लॉग में मैं शेयर करूँगी। थोड़ा सा तिरछा कर कर के इसका प्रिंट बनाए तो और भी सुंदर लगेगा देखने में। अगर आप पेंटिंग करती हैं तो और भी इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं, लेकिन क्या है ना कि अब कुकिंग वीडियो करते करते समय नहीं मिल पाता है। तो चलिए यहाँ पर ये मॉर्निंग में सारे घर का काम भी की हूँ। देखिए झाड़ू पोछा जितना भी लगा के बच्चे को लंच वगैरह करवा करके तब मैं ये सब काम करने बैठी हूँ, लेकिन अभी नहाना बाकी है और आज सोमवार है तो पूजा भी करती हूँ। तो चलिए ये बहुत इसीलिए, नहीं तो इसमें और भी मैं डिज़ाइन बताती, लेकिन मेरे पास टाइम कम है तो बहुत ईजी तरीके से मैं दिखा रही हूँ।
और ये देखिए बहुत अच्छा लगता है, कहीं कहीं मैं मल्टी कलर से भी कर दे रही हूँ। थोड़ा सा पेंटिंग कम हो जाए तो और पत्तों में डाल लें और उस सूखने के बाद मैं वार्निश लगा दूंगी जिसमें और ये मतलब चमक आ जाए इसमें। तो चलिए ये बन करके तैयार हो गया है। तो चाहे तो आप कहीं कॉर्नर पे अरेंज कर सकते हैं, नहीं तो आप टेबल पे भी रख सकते हैं। तो मैं बालकनी में ही अरेंज कर दूंगी। और बहुत सारे डी I Y मैं सोच रही हूँ कि अभी बहुत सारे प्लांटर में मुझे बनाना है और मैं ब्लॉग के माध्यम से आपके साथ शेयर करूं। और कुकिंग वीडियो तो शेयर करती ही हूं। तो बहुत ईजी तरीके से देखिए बहुत प्यारा सा लग रहा है ये। और उसके बाद जाऊंगी नहाने के लिए और नहाने के बाद मैं जाऊंगी पूजा करने के लिए। और यहाँ पर पहले अरेंज कर दूं। तो देखिए छोटा सा बालकनी है। जो लोग नए हैं ना मेरी फैमिली, तो आप लोग मेरी वीडियो पे आते हैं जहाँ मतलब यू एस से हैं, जर्मनी से हैं, मॉरिशस से कमेंट्स आता है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों को दिल से शुक्रिया। और मैं मतलब डी I Y से लेकर के ब्यूटी एंड फैशन सारे ब्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और अगर विंटर का समय है तो नीटिंग पैटर्न भी लेकर के आती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ जो लोग नए हैं तो फॉलो भी कर लें और मेरी वीडियो पसंद आती है तो शेयर ज़रूर कर दें। तो यहाँ पर मैं भोले बाबा की पूजा कर रही हूँ। तो ये मैं लाई थी काशी विश्वनाथ से। जो लोग नए फैमिली हैं, जो लोग पुराने फैमिली उन लोगों को पता है कि बहुत लोग कमेंट्स आ जाता है कि शिवलिंग घर में नहीं रहना चाहिए, लेकिन मैं काशी विश्वनाथ से आज पंद्रह साल से ज़्यादा हो गए हैं मैं रखी हूँ अपना पूजा रूम में। और एक उज्जैन से लेकर के आई थी। और साथ में कहा जाता है कि शिव के साथ पार्वती भी रहनी चाहिए, तो यहाँ पर पीतल की भी मूर्ति मैं रखी हूँ। और यहाँ पर देखिए आज धतूरा हो ही जाता है सोमवार के दिन, तो यहाँ पर मैं धतूरा भी चढ़ा दी हूँ। और मुझे मतलब छोटा ही पूजा रूम है, लेकिन मैं मतलब मुझे अच्छा लगता है, बहुत शांति मिलती है। जितना टाइम मिलता है मैं उतना पूजा करती हूँ। और यहाँ पर माता रानी भी है जो मेरी छोटी वाली बहन बनाती है, जो इसके पहले भी मैं वीडियो शेयर की हूँ, उसी का बनाया हुआ सब लोग लेकर के जाते हैं। और यहाँ पर चलिए ये कान्हा जी हैं। तो चलिए यहाँ पर पूजा पाठ करने के बाद मैं जाऊँगी किचन में। तो मंडे को ना बड़े वाले बेटे का छुट्टी रहता है, तो उसे क्या है ना कि उतना दाल चावल नहीं पसंद आता है, तो उसके लिए देखती हूँ कि क्या नाश्ता करेगा। और आ, मिस्टर वर्मा भी मतलब नहाने के बाद ही खाते हैं, तो उनको मैं आज सत्तू का सर ये मतलब जो आ, नमक और प्याज डाल करके बनता है तो वो मैं दे दी हूँ। और उसके बाद मूंग चना मैं दे देती हूँ, खीरा काट के दे देती हूँ। और यहाँ पर बेटा खाएगा भिंडी का भुजिया और कचौड़ी खाएगा चार। उसको दाल चावल उतना पसंद नहीं है, ये सब खाना छोला पूड़ी ये सब ज़्यादा पसंद आता है। तो सबसे पहले भिंडी का भुजिया बनाऊंगी, दाल चावल बन गया है और उसके बाद चार कचौड़ी बस उसके भर बनाऊंगी। और बस उन लोगों को देने के बाद अभी मेरा चाय चढ़ता है। और अभी मतलब चाय पी बैठ करके मैं चाय भी नहीं पी सकती हूँ, हर बार उसको देना खाना देना है, उसको नाश्ता देना है, बस इसी समय में मेरा समय गुजर जाता है। तो चलिए कोई नहीं, ये सब मतलब जो होता है ना, मुझे लगता है मैं पूजा पाठ करती हूँ, कहीं ना कहीं भगवान का ही इतना ज़्यादा मतलब ब्लेसिंग है कि मैं ये सब कर पाती हूँ। और यहाँ पर चलिए बेटे को नाश्ता दे देती हूँ, साथ में आलू बैंगन की सब्जी बनाऊँगी।
आलू बैंगन की बहुत तरीके से मैं रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, जिसमें आप लोगों का बहुत प्यार मिला है। और ये पूरी फूल भी नहीं रहा है, इधर से बहुत हवा चल रही है। तो यहाँ बेटा को मैं दे देती हूँ नाश्ता, उसके साथ ही मिस्टर वर्मा को भी दे दूँगी। उनको तो क्या है ना कि बिना दाल चावल के खाते ही नहीं है। कभी कभी मन भी नहीं रहता है कि दाल चावल नहीं बनाए, लेकिन मुझे बनाना पड़ता है नहीं मन होते हुए भी। तो चलिए उनके लिए भी निकाल देती हूँ ये गर्मा गर्म चावल। और साथ में आज बोल रहे थे कि एकदम पतला दाल बनाना, गाढ़ा दाल नहीं पसंद करते हैं। कई बार आप लोगों का ऐसा कमेंट्स आ जाता है कि दाल है कि पानी है, तो देखिए ये पतला ही दाल खाते हैं। और चोखा रोटी की जो मैं थाली वाली दिखाई थी आप लोगों को, मतलब पिक्चर, उसमें बहुत सारे कमेंट्स आ गए कि हम लोग भी गांव से हैं तो चोखा रोटी कौन खाता है। तो देखिए ये मतलब मुझे भी नहीं पता था ये चोखा रोटी खाते थे तो मुझे हंसी आती थी, लेकिन खाते हैं चोखा रोटी, बहुत प्रेम से खाते हैं। और इन लोगों के गांव में सब लोगों को मैं देखती हूँ, लेकिन देखिए सब लोगों को पॉसिबल नहीं है कि किसी के घर में दाल हो सब्जी हो। बहुत गरीब तबके के लिए भी मैं खाना दिखाती हूँ। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं कि हम लोगों के लिए भी खाना दिखाएं, जो एक टाइम की सब्जी जिसके पास नहीं रहता है, चोखा रोटी खाए साथ में पानी पिए तो पेट भर जाता है। तो चलिए बहुत सारे अच्छे भी कमेंट्स आ जाते हैं, बहुत सारे ऐसे नेगेटिव भी कमेंट्स आ जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर आलू बैंगन की आज ग्रेवी वाली सब्जी है, भिंडी का भुजिया है, साथ में थोड़ा सा कुच्चा है। बस आज इतना ही सिंपल थाली बनाई हूँ। मॉर्निंग से आप देखते हैं ना बहुत सारे काम हो जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पर मिस्टर वर्मा को देखिए सब अलग अलग थाली में देती हूँ, सिर्फ आपके पास दिखाती हूँ कि इतना थाली में एक साथ लगाती हूँ, लेकिन सब कुछ जायका अलग होता है। और मेरी चाय चढ़ी हुई है। तो आज का ब्लॉग यहीं तक। I hope कि आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो।